हालो एवरीवन, वेलकम बाक तो आर यूट्यूब चैनल, आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपनी ओनलाइन एडवांस टेक्स की पेमेंट कर सकते हैं, in just a few steps, 15 दिसामबर 2023, last date है, third installment की एडवांस टेक्स पे करने की, अगर आप एक individual taxpayer है, तो आप अपना 75% एडवांस टेक्स, 15 दिसामबर तक पे कर दें, अगर अधर्वाइस आपको पे करनी पड़ सकती है, penalty, under section 234B and C के अंदर, ये interest है, जो कि एडवांस टेक्स टाइम पर ना करने पर पे करने पड़ सकते हैं, तो आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, first step एड इंकम टेक्स वेबसाइट पर, that is, ePortal.IncomeTax.gov.in, जैसे ही आप इस वेबसाइट पर एंटर करेंगे, हमारे पास एक इस तरीकी की स्क्रीन खुल के आएगी, आपको होम पेज पर विजिट करना है, होम पेज पर विजिट करने के बाद, left hand side पर जो भी options दिये हैं, quick links के, उ आपको ePay Tax पे click करना है, ePay Tax पे click करने के बाद, एक इस तरीके की window आपके सामने आएगी, यहाँ पर आपको उस SSC का pan number, जिसकी आप Advanced Tax की payment करना चाहते हैं, again pan number को आपको repeat करना है, so that pan number डालने में कोई mistake ना हो, pan number डालने में अगर किसी भी तरीके की आप mistake करेंगे, तो य नहीं पाएगा या फिर गलत pan number पे Advanced Tax की payment हो जाएगी, तो यहाँ पर pan number डालते समय आपको ध्यान लखना है, कि आप उसी SSC का pan number डाले, जिसकी आप Advanced Tax की payment करना चाहते हैं, यहाँ पर सबसे पहले हम pan number डालेंगे, pan number डालने के बाद, हमें mobile number डालना है, भी mobile number हम यहाँ पर डालेंगे, उस पे एक OTP रिसीव होगा, वो OTP आपको यहाँ पर डालना होता है, जो भी आपने mobile number डाला है, उसके ओपर एक OTP रिसीव होगा, वो OTP हमें यहाँ पर डालना है, OTP डालने के बाद, आपको information provide करेगा, कि किसका आप pan number पर payment करने जा रहे हैं, और उसका income tax पर क्या name registered है, वो information एक बार cross check करने के बाद, आपको continue पर क्लिक करना है, हम अभी advanced tax की बात कर रहे हैं, तो income tax में first option है, advanced tax, जिसका की code होता है 100, तो हमें इसी को ही आगे proceed करना है, proceed करने के बाद, आपको assessment year select करना है, कि किस assessment year की हम advanced tax की payment कर रहे हैं, अभी 15 December को हम जो है, assessment year 24, 25 की advanced tax की payment करेंगे, तो हमें इसको select कर लेना है, यहां से, select करने के बाद, अब आपको type of payment पे click करना है, हम advanced tax की payment कर रहे हैं, जो की first ही option है, आपको इस पे click करना है, then continue, continue करने के बाद आप देख सकते हैं, यहां पे screen है कि आपको कितना tax pay करना है, कितना सरचार्ज है, कितना sales है, कितना interest है, basically आपको barfrication देनी की ज़रूरत नहीं होती, आप tax में ही total amount डाल सकते हैं, let's suppose यहां पे मैं thousand rupees की payment आपको डाल के दिखाते हूं, आपने thousand rupees डाला, then continue, अब यहां पे आपको यह different option शो करेगा, जिसके तुरू आप online payment कर सकते हैं, net banking के तुरू भी कर सकते हैं, आप debit card के तुरू भी कर सकते हैं, bank counter, paid bank counter में क्या होता है, कि यहाँ से आप bank में जाके payment करना चाहते है अगर तो यहाँ से आप bank में cash में payment करेंगे check में payment करेंगे या dd के through payment करेंगे वो option आप select करके और bank को यहाँ से select करके फिर जब आप continue करेंगे तो आपके पास एक चलान generate होगा उस चलान को download करके print out निकालके आपको फिर उस particular branch में जाना है जो आपने यहाँ पे mention की है तो आपके tax की payment easily हो जाएगी जो पहले होता था कि हम offline form निकालते थे फिर उसको fill करते थे फिर bank में जाते थे payment करने के लिए वो अब process बंद हो चुका है अगर आप offline payment भी करना चाहते हैं तो भी आपके पास जो चलान होना चाहिए वो system generated चलान होना चाहिए उसमें already आपको बताना पड़ेगा कि आप कौन से bank के थुर payment कराना चाहेंगे और कौन से mode में like check के थुर cash के थुर dd के थुर कैसे आप payment कराना चाहेंगे तब ही आप जो है offline mode में उसकी payment को कर सकते हैं आपके पास option है RTGS का और Neft का आप RTGS और Neft पे click करके भी अपनी payment को कर सकते हैं now the last option is payment gateway including UPI इस option को use करके आप UPI के थुरू भी अपनी tax की payment को कर सकते हैं UPI या फिर QR code इन दोनों ही methods को use करके आप अपने tax की payment कर सकते हैं so these are the methods जिसके थुरू आप अपनी tax की payment online कर सकते हैं यह थे छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप किस तरीकी से online अपनी tax की payment कर सकते हैं बहुत ही simple steps हैं आप इसके थुरू अभी अपने advanced tax की payment करिए so that आपको interest ना पे करना पड़े under section 234 B and C thank you so much for watching this video अगर वीडियो पसन आया हो तो मेरी चैनल को subscribe और इस वीडियो को like जुरूर करेगा thanks a lot